अरे गुलजार तो जातिवाद फैला रहा है। गुलजार भी जातिवाद करने लग गया। गुलजार से ऐसी उम्मीद नहीं थी।
कुछ ऐसे करके गुलजार के ऊपर कमेंट कसे जा रहे थे।
अच्छा।
जब से गुलजार ने अपना Pandit ji song का पोस्टर आउट करा था तब से, क्योंकि गाने का नाम था Pandit ji, तो नाम की वजह से लोग जज कर रहे थे गुलजार को। लोगों को लगा कि ये गाना कास्ट के ऊपर होगा, यानी जातिवाद वाला है। पर मैंने वीडियो में बताया था कि गुलजार ने एक बार बोला था कि मैंने आज तक कोई भी गाना जात के ऊपर नहीं बनाया, ना ही बनाऊंगा। और अगर गुलजार का ये गाना कास्ट के ऊपर होता तो भी इसमें कोई गलत बात नहीं है। गलत बात तब है जब आर्टिस्ट कास्ट के बारे में गलत बोल रहा है। और मैंने यूं भी बोला था कि ये गाना एक पंडित के ऊपर होगा, ना कि जात के ऊपर, और वैसा ही हुआ। इस गाने में गुलजार के बारे में पंडित बताता है कि तेरे हाथ में मौत लिखी है, तो यानी Pandit ji का मतलब कोई कास्ट से नहीं था, एक पंडित से था। गुलजार ने इस गाने में अपने यारों का भी जिक्र करा है और बताया गया है कि हम किसी से नहीं दबते। और भी काफी सारी चीजें हैं इस गाने में, बढ़िया बढ़िया। जैमस्टोन के यूट्यूब चैनल पर ये गाना आ चुका है, तो ऐसी वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और सॉन्ग देखकर बताना कि कैसा लगा, और चैनल यार सब्सक्राइब कर ले।